हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. ये है दोस्तों मोटो का G thirty four five G जो कि मोटोरोला का सबसे पॉपुलर बजट फ़ोन है। सिर्फ ग्यारह हज़ार का आपको ये मिलता है। लेकिन आज इंडिया के अंदर लॉन्च हो चुका है दोस्तों इसका बड़ा भाई मोटो जी फोर्टी फाइव। तो ये है जी चौंतीस और आ चुका है दोस्तों आज इंडिया में जी पैंतालीस। तो इस वीडियो में हम कंपैरिजन करेंगे कि आपको जो है दोस्तों जी थर्टी फोर खरीदना चाहिए, जो कि आपको ये वीगन लेदर फिनिश में मिलता है, या फिर आपको जो है दोस्तों जी फोर्टी फाइव मतलब जो लॉन्च हुआ है लेटेस्ट, उसका भी प्राइस दोस्तों यही है ग्यारह हज़ार। तो दोनों स्मार्टफोन्स आपको मोटोरोला की तरफ से मिल जाते हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए, दोनों में क्या क्या खूबियां हैं, क्या क्या कमियां हैं। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले डिजाइन के बारे में बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो है ना जी थर्टी फोर में जैसे ये वीगन लेदर फिनिश में डिजाइन मिलता है, यही डिजाइन की क्वालिटी आपको जी फोर्टी फाइव में मिल जाती है। तो डिजाइन के अंदर जैसे प्राइसिंग दोनों की सेम है ना, तो डिजाइन की क्वालिटी भी आपको दोनों की बिल्कुल सेम ही देखने को मिलती है। कलर का फर्क है, उसके अंदर कलर्स थोड़े डिफरेंट आए इससे, और इससे थोड़े बढ़िया कलर आए जैसे कि आपको जी थर्टी फोर में देखने को मिलते हैं। इससे ज़्यादा बेटर कलर्स आपको जी फोर्टी फाइव में मिल जाएंगे, तो उसके अंदर कलर्स और ज़्यादा बढ़िया है इससे। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको बैक साइड पर ये फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा मिलता है, परफॉर्मेंस इसकी भी आपको अच्छी मिल जाती है। और जी फोर्टी फाइव के अंदर भी आपको फिफ्टी एम पी का ही मेन कैमरा मिलता है दोस्तों, परफॉर्मेंस आपको उसके अंदर भी ठीक ठाक मिल जाएगी प्राइस के हिसाब से। कैमरे को लेकर ये भी काफी बढ़िया है, वो भी आपको काफी अच्छा ही मिल जाएगा। बाकी बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो जी थर्टी फोर के अंदर इसमें आपको डिस्प्ले दी गई है I P S H D plus six point five inches की, साढ़े छह इंच की डिस्प्ले दी गई है दोस्तों। I P S H D plus ही है, full H D plus display इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। और यही डिस्प्ले आपको जो है दोस्तों मोटो जी फोर्टी फाइव के अंदर मिल जाती है, उसके अंदर भी आपको साढ़े छह इंच की I P S H D plus की डिस्प्ले मिलती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर जैसा आपको ये जी थर्टी फोर मिलता है वैसे ही आपको जी फोर्टी फाइव मिल जाता है। वैसे अगर जैसे वो ज़्यादा लेटेस्ट फ़ोन है तो उसके अंदर full H D plus display होनी चाहिए थी, जो कि आपको देखने को नहीं मिलती। हालांकि इसके डिस्प्ले के अंदर आपको जी थर्टी फोर में जो है ना दोस्तों वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, और यही रिफ्रेश रेट आपको जी फोर्टी फाइव के अंदर भी मिल जाता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज। तो जैसी स्मूथनेस आपको इसके अंदर देखने को मिलती है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ फोन नहीं है, वैसी स्मूथनेस आपको उसके अंदर भी मिल जाएगी जी फोर्टी फाइव के अंदर। यूजर इंटरफेस इसका भी बढ़िया, उसके अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा, काफ़ी क्लीन यूआई है, फालतू की एप्लीकेशंस नहीं मिलती। तो ये चीज़ आपको जी थर्टी फोर के अंदर जी फोर्टी फाइव में सिमिलर टाइप के देखने को मिलती है। डिस्प्ले का डिजाइन इसके अंदर भी आपको जो है दोस्तों पंच होल कैमरे वाला दिया गया है, और जी फोर्टी फाइव के अंदर भी आपको जो है दोस्तों पंच होल कैमरे वाला डिस्प्ले का डिजाइन मिल जाएगा। तो ये चीज़ को लेकर भी दोनों स्मार्टफोन सेम टाइप के हैं। तो अभी तक जो है दोस्तों जितनी चीज़ें देखी, चाहे बात हो डिजाइन की, क्वालिटी की, कैमरे की, डिस्प्ले की, दोनों के अंदर आपको सेम टाइप के Features देखने को मिलते हैं। और जो है दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो कैमरा दिया गया है वो भी आपको सिमिलर टाइप का मिल जाता है। प्राइसिंग भी बिल्कुल सेम है, ग्यारह हज़ार दोनों स्मार्टफोन्स आपको ग्यारह हज़ार के मिल जाएंगे। इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों जी थर्टी फोर में ग्यारह हज़ार और बारह हज़ार दो वेरिएंट आते हैं। ऐसे ही उसके अंदर भी आपको दो वेरिएंट्स मिलेंगे, चार एक सौ अट्ठाईस और आठ एक सौ अट्ठाईस। इसका भी चार एक सौ अट्ठाईस दोस्तों आपको चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ ग्यारह हज़ार का मिलता है। उसका भी चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ आपको ग्यारह हज़ार का मिल जाएगा वेरिएंट जी फोर्टी फाइव का, और आठ एक सौ अट्ठाईस इसका बारह हज़ार का, उसका भी आपको बारह हज़ार के आसपास मिल जाएगा। तो रैम और स्टोरेज भी आपको दोनों के अंदर सेम रेट में बराबर ही दी गई है। बाकी दोस्तों ये भी फाइव जी फोन है, वो भी आपको फाइव जी फोन मिल जाता है।
सिम की ट्रे इसमें भी आपको ऐसी मिलती है, दो सिम कार्ड लगा सकते हैं फाइव जी के, उसमें भी लग जाएंगे दोस्तों दो सिम कार्ड फाइव जी के, लेकिन इसमें तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते, उसके अंदर भी तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगेंगी, जैसे दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड। हेडफोन जैक इसके अंदर आपको मिल जाता है, उसमें भी मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों इसमें भी साइड में है और जी फोर्टी फाइव के अंदर भी आपको साइड में मिलता है। ऊपर की तरफ इसमें भी आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाता है दोस्तों, और जी फोर्टी फाइव के अंदर भी आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाएगा। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर सिमिलर टाइप की देखने को मिलती है। तो लगभग ज़्यादातर चीज़ें जो है ना दोनों के अंदर सेम टाइप की है। इसके साथ जो है दोस्तों चार्जर जो मिलता है जी थर्टी फोर के साथ वो आपको मिलता है दोस्तों तकरीबन बीस वॉट का, और उसके साथ भी बीस वॉट का ही मिलेगा। तो चार्जिंग स्पीड भी सिमिलर टाइप की मिल जाएगी। पाँच हज़ार एम एच के आसपास इसके अंदर आपको जी थर्टी फोर में बैटरी मिलती है, जी फोर्टी फाइव के अंदर भी आपको पाँच हज़ार एम एच के आसपास मिल जाएगी। तो बैटरी बैकअप भी दोनों के अंदर आपको एक दिन का आराम से मिल जाएगा और सिमिलर टाइप के हैं। एंड्रॉइड 14 इसके अंदर भी आपको जी थर्टी फोर में मिलता है पहले से ही, और जी फोर्टी फाइव के अंदर भी आपको एंड्रॉइड 14 मिल जाएगा। तो ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर सिमिलर टाइप की देखने को मिलती है। लेकिन बात करें दोस्तों प्रोसेसर को लेकर, इसमें आपको जी थर्टी फोर के अंदर आपको मिलता है दोस्तों स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव। अब यहाँ पे आपको फर्क मिलता है दोस्तों जी फोर्टी फाइव के अंदर अभी तक हमने जितनी भी चीजें जो है दोस्तों देखी सब बिल्कुल सिमिलर टाइप के, बस एक कलर का फर्क है और दूसरा फर्क आया दोस्तों प्रोसेसर को लेकर, उसमें आपको मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स एस जेन थ्री। तो दोस्तों परफॉर्मेंस आपको उसके अंदर ज्यादा बेटर मिल जाएगी इस जी थर्टी फोर से। परफॉर्मेंस को लेकर ये भी प्राइस के हिसाब से अच्छा स्मार्टफोन है, लेकिन इससे और ज़्यादा बेटर आपको मिल जाएगा दोस्तों जी फोर्टी फाइव। जब उसकी सेल होगी दोस्तों मैं उसके साथ जो इसका मतलब साइड बाय साइड भी कंपैरिजन करने की कोशिश करूंगा, तो आप सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो दोस्तों प्रोसेसर उसके अंदर आपको इससे ज़्यादा बेटर मिल जाएगा। हालांकि डे टू डे यूज़ के अंदर ये भी काफ़ी बढ़िया से परफॉर्म करता है, लैग टाइप का नहीं होता दोस्तों, काफ़ी बढ़िया स्मूथ चलता है। थोड़ी बहुत गेमिंग करनी है तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन इससे थोड़ा और ज़्यादा बेटर प्रोसेसर आपको जी फोर्टी फाइव के अंदर मिल जाएगा। तो दोस्तों सेम टाइप के Features मिलते हैं, चाहे आप बात करें किसी भी चीज़ की, डिस्प्ले की क्वालिटी, रिफ्रेश रेट और जो है दोस्तों डिज़ाइन सब सेम है। कैमरा भी इसके अंदर आपको अच्छा दिया गया है, उसके अंदर भी आपको सही मिल जाएगा, फिफ्टी एम पी का कैमरा मिलता है उसके अंदर भी। और जो है दोस्तों बैटरी, चार्जर ये सब भी सेम मिल जाते हैं, रैम और स्टोरेज भी बराबर है, डिज़ाइन की क्वालिटी भी सेम टाइप की है। बस आपको सबसे बड़ा फर्क जो मिलता है वो कलर का। इससे इसके अंदर जो कलर है ना जी थर्टी जी थर्टी फोर के इतने मुझे पर्सनली इतने पसंद नहीं है। क्वालिटी तो अच्छी है लेकिन कलर इतना सिंपल सोबर ही है। हालांकि उसका डिज़ाइन भी सेम ही है, मतलब दोनों बिल्कुल भाई भाई लगते हैं, लेकिन कलर से फिर भी वो थोड़ा और अच्छा बन जाता है। जैसे मोटो एज फिफ्टी फ्यूजन के अंदर जी एटी फाइव में जो है दोस्तों आपको कलर्स देखने को मिलते हैं। मोटो का जी एटी फाइव आता है, कर्व डिस्प्ले वाला, एज फिफ्टी फ्यूजन भी आता है, उसके अंदर जैसे बढ़िया बढ़िया कलर्स आते हैं, ऐसे अब जो है दोस्तों जी फोर्टी फाइव के अंदर आपको बढ़िया कलर्स मिल जाएंगे। तो एक तो कलर का फर्क है, दूसरा फर्क है दोस्तों प्रोसेसर में। ये दो चीज़ों का दोनों में जो है सबसे बड़ा फर्क है और ज़्यादा बेटर आपको मिलता है दोस्तों जी फोर्टी फाइव। दोस्तों मैं आप उसकी जो अनबॉक्सिंग करने की जल्दी से कोशिश करूंगा और जो है कंपैरिजन करने की भी दूसरे स्मार्टफोन के साथ। आपको जो दोस्तों जी थर्टी फोर ज़्यादा अच्छा लगता है, आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये कैसा लगता है कैसा नहीं कमेंट करके बताइएगा, या फिर आप उसको खरीदेंगे उसके लिए वेट करेंगे, आपको उसकी कौन से कंपैरिजन की वीडियो देखनी है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर जरूर कर दिएगा। बाकी मैं आपसे ये कहूँगा अभी थोड़ा रुक जाइए, अगर आप जी थर्टी फोर लेने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा वेट करके आप ज़रूर देखिएगा वीडियो कंपैरिजन की जी फोर्टी फाइव और जी थर्टी फोर की मतलब साथ साथ में, और फिर जो है दोस्तों खरीद लिएगा तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको, दो चार पाँच दिन तो वेट कर लिएगा वीडियो के लिए, और उसके बाद जो है दोस्तों परचेज़ करिएगा फ़ोन। उससे पहले जो है थोड़ा सा जल्दबाजी कई बार जो है दिक्कत हो जाती है, तो आपसे यही कहूँगा थोड़ा सा वेट करके लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।